हाई आपका दोस्ता है सुवागत करता हूँ अपने चनल पे आज ला रहा हूँ सस्ते एन अवार्ट जी हाँ यह स्पेशल अवार्ट सें 2020 के कुछ फोन चूस किये हैं जो मुझे लगा इस साल के बेहुदा फोन से हैं और क्यों आई यह फोन आपको पताऊंगा कौन सा फोन क के लिए मैंने इस अवार्ट के लिए चूस किया अगर वीडियो बड़िया लगी तो एक लाइक जरू कीजिए न्यू है चनल पे तो सब्सक्राइब पीजिए बाकी बुरा मानने वाली बात नहीं है जो दिखता है हम वही बोलते हैं तो शुरू करते हैं इस अवार्ट शो तो शुरू करते हैं चोटे एन अवार्ट तो पहला अवार्ट हमें जाता है मोटो जी एट पावर लाइट ये अवार्ट मैंने इसको इसले दिया क्योंकि इसमें मिलता है अपको एंड्रोइड 9 जी हां वैसे गूगल ने 2020 फेब में कह दिया था जो अब अपकमिंग फोन आएंगी वो सारे Android 10 के साथ आएंगे मगर मोटो हमारा महान है अपनी ही दुनिया में जीता है अपने ही चाल में चलता है फोन लांच करता है कहता है फोन सेगिंड में खतम हो गया मुझे नहीं समझा एता कौन लेता है जो लेता है वो भी सस्ते एंड करता है नेक्स अवार लिया जाए तो आता है हमारा Infinix Infinix Hot 9 Pro ये phone से मुझे बहुत उमीदे थी launch हुआ सारी उमीदे पानी पानी हो गई launch किया है और उन्हें अपना प्यारा दुलारा सबसे नियारा Helio P22 पता नहीं कितना order कर दिया कितने chipset ये ले लिए हैं जो phone launch करता है इस phone के साथ लाता है phone की specs मुझे बढ़िया लगी थी 5000 image की battery 48 megapixel का camera मगर chipset जब भी डालता है तो hug देता है seriously कहूंगा Infinix अगर नहीं छोड़ेगा P22 को तो लोग उसको end में छोड़ देंगे next की बात की जा तो Realme, Realme Narzo 10 Realme Narzo 10 बहुत ही बढ़िया phone था अच्छा प्रोसेसर था Helio G80 मगर price और इसका display इसमें इसने कर लिया सस्ता end जी हाँ, क्योंकि 12,000 price रखी है HD Plus दे रहा है, फुल HD भी नहीं दे रहे तो क्या सोचते हो और 12,000 G80 के लिए बहुत जादा है मेरे को नहीं पसंद आएगी prices की, तो इसको भी मैं कहूंगा ये छोटे N Awards में है क्योंकि बाकी feature इस phone के बढ़िया है इसके बाद आता है हमारा Redmi Note 9 Pro Series ये तो मैं दोनों ही phones के बाद कहूंगा Redmi 7 Series ले लो Redmi Note 7 Series ले लो, Redmi Note 8 Series ले लो बहुत ही बढ़िया Series आई थी, मैंको था ये भी Series बहुत कमाल करेगी मगर ये Series रेली, बहुत ही बेकार नगली कुछ मुझे improvement नहीं लगी MediaTek का G90T जो Redmi Note 8 Pro में आया था, वो काफी स्ट्रॉंग था, मगर Snapdragon 720G लाके, प्लस प्राइज इसका 14,000 करके, मेरे साब से ये Series भी छोटे N Awards में मानी जाती है, मुझे कुछ खास नहीं लगा सबसे बड़ा, आपको example देता हूँ, ये 4 Series चाइना में launch ही नहीं हुई Redmi Note 7 Series भी चाइना में गई है Redmi Note 8 Series भी चाइना में ये क्यों नहीं गई, क्यों भी पता था कि चाइना में कोई इसको लात नहीं मारेगा तो भी ये रोने ये चीज़ इंडिया में ला दी सिर्फ Realme को compete करने के लिए Realme 6 Series को, तो मेरे साब से ये Series भी इस अवाड के लिए पूरी हगदार है नेक्स की बात की जाया तो भी Xiaomi का थोड़ा expensive phone, flagship phone जो बहुत सालों बात Xiaomi लाया है Mi 10, जी या Mi 10 phone मुझे बढ़िया लगा था Mi 10 Pro वैसे Mi 10 इंडिया में launch किया 50,000 का मैं कहूंगा Xiaomi की इस ताइम brand value नहीं है 50,000 की कितनी बढ़िया specs दे दो लोग नहीं invest करेंगे 50,000 Xiaomi बे, brand value बहुत matter करती है आप invest करना चाहते हो, आपको performance चाहिए, उपर से वही Mi 10 में आपको ads मिल सकती है, TechDroid एक मशूर, famous YouTuber है, उन्होंने अपने Twitter पे post किया कि Mi 10 में advertise आती है ये कितना भी कहते है, Mi 10 एक flagship level का phone है, मगर इसमें ad तो उसमें भी मिलनी है, और इनकी vats और इनकी ads इतनी vulgar और इतनी बेकार होती है, अब कुछ कह नहीं सकते, बंदे को यही डर लगा रहता है भई, family वाला ना देख लें कि बच्चा क्या करता है तो ये हैं हमारे छोटे N Awards अब हम बात करते हैं हमारे International Awards की, इसमें मैंने दो phone choose कि है, International Awards इसका नाम इसले दिया है मैंने, क्योंकि भी ये इंडिया में phone नहीं आए, और ये बिल्कुल सस्थे नशे वाले Awards लगने है इन Awards में सबसे वहले मैं इस Award में दी जाओगा, Sony Xperia 1-2, भाइस का नाम में ही लगता है, इनोंने नशाक कर लिया, क्या नाम रखा है, Sony Xperia 1, फिर Roman 2, भी नाम तो बढ़िया रखते, specs काफी बढ़िया है Snapdragon 865 के साथ ये phone आता है मगर cost 1200 US dollar, really you believe it, 1200 US dollar क्या सोच के Sony वालों ने रखा, मुझे अभी तक नहीं समझ आया, कि भी 90,000, 90,000 का ये phone launch कर रहे हैं, वैसे अभी सेल में नहीं है, specs सामने आगे launch करेंगे, जून के जून से इनकी pre-booking शुरू है, फ़र्म में और जून के एंड ये जुलाई में इनकी सेल है, वैकर 90,000 Snapdragon 865 भाई, कौन से जमाने में जीते हो हमारा IQ Neo 3 Snapdragon 865, 28,000 में लिया है, बागकी Sony है बाई, कर सकता है, और Final Award मैं दूँगा, International N Awards में हमारा LG Velvet, जी आई, जब फोन की पहला टीजर आया था, मुझे बहुत ही प्यारा फोन लगा था, बहुत ही बढ़िया फोन लगा था, अब लुक्स देखोंगे काफी अच्छी है, तीन कामरा मिलते हैं Snapdragon 765 के साथ आता है मगर, LG का ये record है, मैं कहूंगा, सबसे बड़ा नशाखोर, सबसे बड़ी company है जो इस category में आती है शुकर है, ये इंडिया में नहीं लाते फोन अगर लाएंगे तो बहुत पिटेंगे Snapdragon 765G लाएं है 680 Euro में, जो नियर बूट 57,000 बनता है वह फोन की looks क्या करोगे अगर इसकी specs उस matter नहीं करती वैसे IP68 भी proof है मगर 57,000 में आपने Snapdragon 855 Plus ही दे देते तो भी मैं कहता चलो, कुछ तो दिया मगर 765, मतलब 7 series जो 20,000 के पास phone ला रही है ये 57,000 किस level का ये वो कर रहे हैं मुझे नहीं समझाता तो अब हम बात करते हैं हमारी main award show की जो है सबसे बड़ा N award, इस category में मैंने 6 phones रखे हैं जो इस साल आए हैं और मुझे बहुत ही भायात phone लगे और मैं request करूँगा कि अगर आप सोच भी रहे हो इन phone में से एक भी phone लेने को तो बही mind change कर लो तो शुरू करते हैं इस award को पहले हम लाएंगे हमारे Huawei Huawei Y9S ये what the F वाला phone प्रोसेसर लाए है Kirin 710F अब इसमें आप ही F नाम आ रहा है तो आप क्या कहोगे अब मैंने तो सोचा नहीं 20,000 का ये phone लाँच किया है जो इनकी ही sister concern company Honor 9X Pro जो Kirin 810F दे रही है 15,000 में ये Kirin 710F दे रही है 20,000 में तो इसमें तो ये पूरे fit बैठते हैं कि भई ये award इनको बनता है उपर से जो ये phone लेगा वो तो इससे भी बड़ा चूप होगा तो मैं सबसे पहला award दूँगा Huawei Y9S को उसके बाद मैं award देना चाहता हूँ हमारे iPhone SE 2020 बाकी काफी लोग इस category से इस nominee से खुश नहीं होंगे मैं तो अपना opinion दे रहा हूँ और जो मुझे लोगों ने Twitter पे comment करके post किया था उन्हें बता रहा हूँ मुझे ये phone में बस एक chipset जो Bionic A13 है उसको छोड़के कुछ भी खास नहीं लगा 1821 एमेच की बैटरी 1821 एमेच की बैटरी जो मैंने इसका टेस्ट किया था चार घंटे नहीं चली थी चार्जिंग चार्जर मिलेगा आपको पांच वाट का 42,000 का ये phone इंडिया में लॉंच किया गया है किस बात के 42,000 लेड़ें 18W का ही चार्जर देदो सिंगल कैमरा रेर में मिलता है ठीक हैंगा कैमरा बहुत बढ़िया है आप 64 मेगा पिक्सल से भी कमपीट कर सकते हैं बाकी बैटरी चार्जर बहुत छोटा फोन है मुझे ये phone बिलकुल भी पसंद नहीं आया सिर्फ एक शोब ओफ के लिए हम ये phone ले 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 तो बिलकुल वहियात phone में आता है ये भी और इसको एवार्ट देना बनता है नेक्स की बात की जाया तुमारा ओपो वीवो जी हाँ ओपो वीवो की तो बात ही अलग है दो वार्ट लिए है ओपो और वीवो ओपो रेनो 3 प्रो जी हाँ चाइना में ये आया था स्नाप्रेगन 765 के साथ 40,000 में phone में को ठीक लगा था और जो उनका ओपो रेनो 3 चाइना में लाँच गुआ था वो मीडिया थैक 1000 प्लस के साथ आया था मुझे थोड़े ओवर लगे थे दोनों phone मगर जभी इंडिया में आया इन्हों तो सुब कुछ गेम ही चेंज कर दी इन्होंने एक तरह से इंडिया में डूवल पॉंच होल लिया है 44 प्लस 2 मेगा पिक्सल का सेलफी के आमना जो चाइना में नहीं था मुझे बड़िया लगा मगर इसका प्रोसेसर दिया रहने हीलियो P95 ये निया प्रोसेसर लॉंच कर दिया हीलियो P95 32,000 का ये phone लॉंच किया जो मुझे बिलकुल भी justify नहीं करता इस phone का price एक सिर्फ सेलफी के लिए आप 32,000 खर्चो तो इससे बड़ा कोई मुरक नहीं है इन्होंने तो सबसे बड़ा N कर लिया था और ये price phone लॉंच कर दिया बाकी OPPO advertisement इतनी करता है एक्टर से, यूट्यूबर से, इंफ्लोएंसर से लोग convince हो जाते हैं और ये बाए कर लेते हैं मगर मैं कहूंगा ये सबसे बड़ा N Awards में सबसे बड़ा N Awards में नमबर 3 पे आता है उसके बाद OPPO का भाई Vivo Vivo V19 जी हाँ, ये phone की तो बात ही निराली है इस phone में खास क्या है मुझे नहीं समझा है 48 Megapixel का rear camera दिया है वो भी Sony IMX582 वाला 5860 दे देते तब भी चलो छोडो उसस camera का क्या है कुछ भी दे सकते है Snapdragon 712 वही कौन से जमाने में जीरे हो कहां से आते हो और phone की price रखी है 28,000 8 GB, 108 GB बढ़ो ठीक है यहां तक भी मैंने दिल पे पत्थर रखके मान लिया मगर जो इसका 8 GB, 256 GB है 8 GB, 256 GB उसकी cost रखी है 32,000 भाई 4,000 इन्होंने extra ले रहे हैं सिर्फ memory storage डबल करने के लिए सादा loop नहीं मचा लिए वीवो V19 को बहुत लोगों ने कहा बहुत बढ़ी है selfie phone है, selfie phone है, selfie phone है वही selfie का chart डालोगे 32,000 में जब आपका 6 मिने बार आपका जो processor जवाब दे जाएगा तो इस phone का क्या करोगे मुझे really ये phone बिल्कुल नहीं पसंद आया OPPO भी वो really fail है इन phones के कारण तो मैंने OPPO के हमारे जो BB, BBK के चेर्मेन उनको ये awards के लिए specially invite किया है तो तेखते हैं वो क्या कहते है Thank you for this award ये हमारे सस्ते and awards पहला award है जो हमें बहुत खुशी मिल रही है मिल लेते हुए हमने सोची थी BBK इतनी उपर नहीं जाएगी मगर लोग इतने चू है कि हमने एक कंपनी से चार कंपनिया मना ली OPPO, Vivo, हमारा flagship OnePlus और अब Realme भी क्रोग कर रही है इसी के साथ हम 5 भी IQ भी ला रहे है और 6 भी, 7 भी, 8 भी, 9 भी, 10 भी ऐसे ही लाते-लाते 2025 तक हम 10 कंपनिस बना देंगे Snapdragon और Media Deck के सस्ते-सस्ते चिपसेड लगा के एक कैमरा बढ़िया लगा के थोड़ा सी advertisement करा के हम कहां से कहां पहुँच गए Next Award की बात की जाया तो हमारी आती है जो इस साल का सबसे चहता सबसे प्यारा सबका नॉमिनी है Motorola सबसे बहले बात करते है Motorola Edge Plus कीजी है इस phone की बात ही निराली है मुझे नहीं समझाया क्या आप सोचके launch गया Snapdragon 865 बहुत बढ़िया Waterfall display बहुत ही बढ़िया 3.5 mm audio jack बढ़िया बढ़िया 108 megapixel camera बहुत बढ़िया मगर मगर भई प्राइज जब रखी तो क्या सोचके रखी और जो ये YouTubers इसकी तारीफ करने है वो भी क्या सोचके करने है 75,000 Really इस phone के लिए Motorola के लिए Samsung या iPhone क्या मर गए है या उनका बस स्टॉक नहीं है आप Motorola पे 75,000 खर्चोंगे उपर से लोग कहते हैं कि भई 7,000 का ICIC पे discount मिल रहा है कितने लोगों के पास ICIC का credit card है मेरे पास तो नहीं है तो भई किस बात का वार्ट सबको जादो discount दो वो भी बात है चलो discount भी मिल गया फोन कितने का हो गया 68,000 बहुत जाद है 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 मगर Motorola पे 45,000 पे भी हम कहेंगे जो Xiaomi को हम Mi 10 पे कहने है 50 पे तो मेरे साब से सबसे बड़ा N Award की केटिगरी में टॉप पे जाता है Motorola Edge Plus Really, I mean it Next भी Motorola को जाता है हमारा Final Award Motorola Razr 2020 बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया लाँच किया भी हमारा Samsung का भी आया था Samsung के बता ही है आपके नशे तो होते ही है मगर Samsung ने भी लाँच किया इंडिया में ये फोन आया Snapdragon 710 के साथ कौन से टाइम का प्रोसेसर लाए है मुझे नहीं समझ लाया 1,25,000 Samsung Z Flip जो Snapdragon 855 के साथ आता है वो 1,15,000 के साथ फोन लाँच किया गया इन्होंने Snapdragon 710 के साथ 1,25,000 के लाँच किया वही, really मुटरोला की समाने में सोच रही है या तो मुझे को लगता है मुटरोला इंडिया में अपना लॉस दिखाने के लिए लाता है 10 फोन लेके आता है 10 फोन में से 6 फोन देता है influencers, youtubers को और review करें 4 फोन अपने ही बंदों को बांट देता है या कोई writers है जो articles लिखते है उनको देता है 10 फोन हो जाता है फोन बिग एक, out of stock हो गया जो हो गया लेने वाला कोई नहीं मेरे साब से ये फोन रेली, worst फोन है 2020 का इस price को ये justify किसी भी हालत में नहीं करता तो भाई, आज के award show में बस इतना ही अगर आप कोई अगर मैं किसी फोन को miss कर गया हूँ तो मुझे comment box में जरूर पताईए बागी ये मेरा opinion है किस कोई कोई दिल पे मत ले बागी आपको पसंद आई हो वीडियो तो एक like जरूर कीजिए न्यू है चालम पे तो subscribe मिलिए मिलते हैं अगली वीडियो में चल्दी जायन वंदे मातरम